हाई गाइस करावन बाले में लौड़न सबस्क्राइए मैं अपने प्रिवेस वीडियो में बोला था कि मेरे नेक्स वीडियो बो जल्दी आने माला है ए दो आदउलने नेक्स वीडियो सब्क् looking और रा रहा है अगर आपके नेवरोड में किसी का बर्दी होता है और आप चॉकलेट किफ्ट कर रहे हो सो उसको अच्छे से पैक कैसे करना है वह आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी और यह वो है जो मैंने अपने प्रीवेस वीडियो में मनाया था तो आज मैं इसको यूस करने वाली हूं तो इसके लिए मैटेरियल्स क्या के चाहिए हो मीन चॉकलेट एक कलर पेपर पीस वाइट पेपर पीस एंड इस स्टोन सबसे डेकोरेट करने लिए आप टेकन तो स्टोन तो कलर स्टोन्स अगर आपके बस स्टोन्स नहीं है तो यू के बिंदी स्टोन वाली जो बिंदी आते हैं वो भी यूस कर सकते हैं डियुक्त है तो असेख भी बिंदी आपके साथ नहीं आप है नहीं तो यह मैं चॉकलेट को ऐसे शुकलेट को इसे डखने है स्कोल एसे रखाय है और स्कोल में पेस्ट करूँ यह मैं एसे बढ़ आप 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 पेस्ट को पेस्ट करने वालियो एव झाप आप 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 पेस्ट को और सीक्वार है जब तर अपर nécess है कर कर दो काक दो तरे कि तूद कर दो क्या टूदक थान से तरान सक्वาराय है ए यह भ्लडनों इंसा खबड़े जिस्त कर दूए। क्याませ जीर सोड़े कर दो कि एक साइड पेस्ट करने वाली कोई सी भी साइड पेस्ट करने वाले हूं केंसी मैं इसको पेस्ट कर लिया एक साइड में दूसरे साइड से चॉकलेट भाने का लूए इसको अम ऐसे डारेक्शन में करके अंदर डाल दोंए चॉकलेट अंदर पॉच किया तो अब वह कॉलर्ड कॉलर्ड पेपर को मैं कट करूं यह बीच में से अधर से दें फोल्ड करूंगे ऐसे आउटर इसमें तो कॉलर्ड वरे लुक रहेगा और दें इसको चॉकलेट पर ऐसे जबाकर पेस्ट कर दूनी हापर असे तो में बीच में से पेस्ट कर लिख वीच में अब तो बो पेस्ट हो गया है यह बोस्ट इंपल से लग रहा है सो इविल पेस्ट इस स्टों इवन ट्रीयों इसको कॉट कर लेते हैं तो प्रेट वर्यों इस स्टों इस स्टेटान कि यहीं इसे है यहा है now i will write something here so as you can see i have written it's for you and i have made heart also now you can see the look so lockdown के टाइम पर आपको कोई और गिफ्ट तू अबलेबल नहीं होने का है कि आप गिफ्ट कर दो किसी को सुछ एक चोकलेट आप गिफ्ट कर सकते हो एसको अचिसर एक पैक कर कर thank you and we will meet in our next video very soon don't forget to like and share my video and subscribe my channel also turn on the bell icon so that you can receive the notification whenever i have upload a video bye bye